नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं सिद्धार्थ, आपका मेंटोर, स्वागत करता हूं सिविल्स डेली के यूट्यूब चैनल पर, जहां आज हम बात करेंगे UPSC Prelims और मेन से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट एंड रेलेवेंट टॉपिक्स पर from the Hindu editorial and op-ed section. लेकिन इस चर्चा में आगे बढ़ने से पहले हम कुछ MCQs आपको सैटरडे को हमने मेंशन किया था, जहां पे आपको कमेंट करके बताना था क्या इसका आंसर होगा। सो एनएफएचएस से रिलेटेड जो एमसीक्यू था उसका आंसर होगा डी, फर्टिलिटी रेट। अगर आपका आंसर वैरी नहीं करता है, मैच नहीं करता है, तो आप कमेंट करके बताइए, हम इसका एक्सप्लेनेशन आपके साथ शेयर करेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था विथ रेफरेंस टू पहला ऐसा कौन सा राज्य है जो डिफरेंटली एबल लोगों को जॉब दे रहा है मनरेगा में। तमिलनाडु वो पहला राज्य था। अगर आपका यहाँ पे आंसर मैच करता है that's very good, और नहीं करता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, हम इसका एक्सप्लेनेशन भी आपके साथ शेयर कर देंगे। ठीक है, सो इस इस पूरे लेक्चर का फ्री pdf भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए लिंक पे आप क्लिक करें और आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। नाउ आज के Editorial और OpEd सेक्शन में कुछ न्यूज है जो कि थोड़ी सी रिपीट की हुई है, लेकिन मैंने उसको इसलिए पिक किया है क्योंकि उसके डायमेंशंस थोड़े से अलग हैं। तो आज हम पहले बात करेंगे ओमिक्रॉन वेरिएंट्स के बारे में, फिर उसके बाद COP26, इससे रिलेटेड ISA क्या होता है, NSG क्या होता है, and then we will talk about EWS quota and Supreme Court की जो डिस्कशन चल रही है, जो बहस चल रही है, and last but not the least हम डिस्कस करेंगे Social Justice DMK, ITKDMK क्या होता है। तो आज हम अपनी न्यूज की शुरुआत ओमिक्रॉन वायरस से करते हैं। देखिए, ओमिक्रॉन वायरस ऑलरेडी हमारे फैकल्टीज ने कुछ कवर करके रखा हुआ है, um, आप इसलिए मैं शॉर्ट को यहाँ मेंशन किया है। कोविड नाइन्टीन अलर्ट, आप परसों के न्यूज आप चेक कर सकते हैं सिविल्स डेली के यूट्यूब चैनल पे, जहाँ पे आ, हमारे काउंटर पार्ट अंजुम सर ने पॉडकास्ट के फॉर्म में बहुत अच्छे तरीके से सारी चीजें इसमें मेंशन की हुई हैं। सो, हम अपने एफर्ट्स को डुप्लीकेट नहीं करेंगे और आप इजीली जाके उसको सुन सकते हैं, बहुत डिटेल में कवर किया है। और इससे रिलेटेड अगर करंट अफेयर्स मामले जानने हैं और डिटेल में जानना है तो फिर सैटरडे का जो करंट अफेयर एनालिसिस था जो आद्या मैम ने कवर किया था, उसमें ऑलरेडी कुछ इंफॉर्मेशन मेंशन्ड है। So we don't want to duplicate our efforts. ठीक है, तो इस चर्चा में हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं जो टॉपिक लेना चाहता हूं वो है EWS quota and Supreme Court से रिलेटेड। देखिए, EWS quota and Supreme Court ये ये भी कोई नई न्यूज नहीं है। EWS कोटा को आए हुए लगभग दो से तीन साल हो चुके हैं, लेकिन इसकी जो एग्जिस्टेंस पे जो क्वेश्चन है कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या क्वेश्चंस पुट किए हैं गवर्नमेंट के सामने, तो इस पूरे आर्टिकल में जो क्वेश्चंस सुप्रीम कोर्ट ने पूछे हैं सरकार से, वो ये पूछे हैं कि क्या क्राइटेरिया है आपका कि आप 8 लाख से नीचे लोग जो आ रहे हैं वो EWS सेक्शन में आ रहे हैं, कोई क्राइटेरिया है? अगर है तो प्लीज मेंशन करिए, अदरवाइज ये सोशल भेदभाव होगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से रिलेटेड हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशंस हैं। जैसे ये क्वेश्चन जो है ये पूरा आर्टिकल जीएस पेपर 2 से रिलेटेड है, जहां पे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड जजमेंट की बात हो रही है, cases with government policies and then intervention. ठीक है, तो EWS जो कोटा है वो 10% है। ठीक है, ये 103 103 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट से आया है, 2019 में हुआ था और आर्टिकल 15 और 16 को अमेंड करके ले आया गया था। और ये किस में एडेड है? ये ऑलरेडी एडेड है आर्टिकल 15(6 में और आर्टिकल 16(6 में। ओके, तो यहाँ पे आपका एक MCQ भी बन के सामने आ सकता है और बहुत कंफ्यूजिंग हो सकता है, 15(4, 15(3, 15(2 या आर्टिकल 15, 16, 1, 2, 3। सो जब आप किसी भी जजमेंट को, किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट को याद करें तो एक फ्रेमवर्क बना लीजिए, उस फ्रेमवर्क के तहत आपको रिकॉल करने में, फ्रेमवर्क इजी याद रखने में बहुत आसानी हो जाएगी। ठीक है, 10% EWS quota 103rd constitution amendment act था, 15वें और 16वें में, और दोनों के आर्टिकल में छठवें पावदान पे इसको ऐड किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट हम आते हैं जो इस आर्टिकल में बात की गई है, वो बात की है और with reference to EWS quota and Supreme Court की इसके सिग्निफिकेंसेस, चैलेंजेस क्या होंगे। उससे पहले एक बहुत बड़ा सवाल उठता है बहुत लोगों के मन में कि क्या डिफरेंस है between EWS and OBC reservation. ठीक है, तो अगर मैं UPSC के संदर्भ में बात करूं, so EWS is economically weaker section, OBC is other backward caste reservation. तो OBC जो कि हमारी इंदिरा साहनी केस के जजमेंट के बाद से 27% Reservation कैप कर दी गई थी मंडल कमीशन के रिपोर्ट के बाद, तो ये 27% कैप है सिर्फ अदर बैकवर्ड कास्ट के लिए। लेकिन जो EWS है उसमें कोई कास्ट इंक्लूड नहीं है, वो एक जनरल क्लास है। ओके, ये स्पेसिफिकली OBC, ST, SC के लिए इंक्लूड नहीं है। इस सेगमेंट में कोई भी आ सकता है, general candidate and any other candidate who is economically weaker, okay, जिसकी फैमिली की इनकम बिलो 8 लाख है। तो यहीं पे सुप्रीम कोर्ट ने भी पूछा है कि आपके क्या क्राइटेरिया है, आप बताइए और सबके सामने पब्लिश कीजिए, so that it will be a fair judgment. ठीक है, um, एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट बहुत छोटा सा माइनर डिफरेंस है कि another difference between EWS and OBC reservation is that determining the factor, जो इनकम Reservation है, ओबीसी की कैंडिडेट जो हैं उसमें इनकम, उनके स्पाउस की इनकम इंक्लूड नहीं होती है, लेकिन जो EWS Reservation है उसमें इंक्लूड होती है। स्पाउस का जो Reservation है, स्पाउस की जो इनकम है वो भी EWS में इंक्लूड होती है, मतलब एक कॉम्प्रहेंसिव टोटल इनकम इंक्लूड होती है, लेकिन ओबीसी में ऐसा नहीं है। हालांकि ये भी अभी आर्बिट्रेरी सिचुएशन में है और इसी सिचुएशन में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इसको डिस्क्राइब कीजिए, एक्सप्लेन कीजिए, एलैबोरेट कीजिए, ठीक है। um, इससे रिलेटेड मेरे पास ओबीसी EWS का फॉर्म है, ओके। uh, कुछ ये फॉर्म ऐसा दिखता है, लेकिन ये फॉर्म आज ऑनलाइन अवेलेबल नहीं है, आप ऑनलाइन नहीं फिल कर सकते हैं। अगर आप EWS कैटेगरी में आते हैं तो ये आप ऑनलाइन नहीं, ये ऑफलाइन ही फिल किया जाता है फिलहाल, और ये हर शहर के तहसील में जाकर आपको ये फॉर्म लेना पड़ता है और फिर भरना पड़ता है और फिर सबमिट करना पड़ता है, तब जाके कुछ वेरिफिकेशंस होती हैं, तब जाके आप एलिजिबल होते हैं EWS के लिए, ठीक है। सो, इससे रिलेटेड UPSC में बहुत सारे सवाल आते हैं, जैसे ये सर्टिफिकेट क्या होता है, ठीक है, और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होती है, कैसे फॉर्म फिल करते हैं, Reservation क्यों है EWS का UPSC में, जबकि ऑलरेडी Reservation दे रखा है for SC, ST and OBC, ठीक है। तो इससे रिलेटेड कुछ सिग्निफिकेंसेस और चैलेंजेस यहाँ पे मैंने मेंशन किए हैं आपको। सिग्निफिकेंसेस में इन सबका आंसर जो मैंने अभी पीछे दिया है आपको, इन सबका आंसर्स शायद इसमें मिल जाए आपको। इसकी इंपॉर्टेंस क्या है? इसकी इंपॉर्टेंस ये है कि ये इनइक्वालिटी को एड्रेस करता है। इनइक्वालिटी मतलब कि अगर एक कैटेगरी के साथ कोई भी व्यक्ति है, अगर एससी है, एसटी है, ठीक है, अगर उनके पास वो साउंड है, इकोनॉमिकली साउंड है, लेकिन फिर भी वो उस कैटेगरी में है तो वो उसका फायदा उठा ले रहे हैं। लेकिन ये जो वर्ग है EWS वाला, वो फाइनेंशियली इकोनॉमिक साउंड नहीं है, कहीं ना कहीं आर्थिक वजहों से और जो रिसोर्सेज हैं वो अवेलेबल नहीं हो पा रहे हैं इनके, इस वजह से वो कहीं ना कहीं पीछे रह जा रहे हैं। तो ये इक्वालिटी इनइक्वालिटी हटेगी अगर कोटा ले आ देंगे तो, ठीक है। ये I think ये सबसे बेस्ट फॉर्म ऑफ Reservation है कि जो गरीब हैं उनको मिलना चाहिए, ठीक है, ना कि कास्ट वाइज, ठीक है। रिकॉग्निशन ऑफ इकोनॉमिकल बैकवर्ड, ठीक है, ये वही लोग हैं जो कि इकोनॉमिकली बैकवर्ड हैं, ठीक है, पैसे रुपए के मामले से और आर्थिक व्यवस्था के मामले से, सोर्सेज रिसोर्सेज के मामले से ये लोग पिछड़ी जाति में आते हैं, ठीक है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि अपर कास्ट हैं, लेकिन फिर भी वो बहुत इकोनॉमिकली वीक हैं, बहुत गरीब हैं, ठीक है, जिनकी सालाना इनकम दस हजार भी नहीं है। अगर आप अभी आंकड़ों में जाएं तो बिहार ऐसा राज्य है जहां पे देखा गया है जो इनकम पर कैपिटा इनकम है बिहार की एक आदमी की, वो चार हजार रुपए है। मतलब कि साल में वो चार हजार रुपए कमाता है। और वहीं पे जो सबसे आगे है गोवा, गोवा नंबर वन पे है, जहां पे गोवा में एक आदमी साल में चार लाख रुपए कमाता है एन एवरेज। सो एक बहुत बड़ी डिस्पैरिटी है यहाँ पे। तो ये भी एक आर्बिट्रेरी मूवमेंट है। अगर I think यहाँ पे मैंने मेंशन किया है या नहीं किया है, हाँ यहाँ पे मेंशन किया है, statistics show that per capita income state differ. तो ये एक आर्बिट्रेरी क्लॉज आ जाता है इसके साथ कि भाई कैसे ये जस्टिफाई आप कर सकते हैं। अगर बिहार, अगर गोवा में कोई आ, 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 आदमी है जिसको EWS कोटा लग रहा है और वो ऑलरेडी चार लाख रुपए कमा रहा है, लेकिन वहीं पे आ, बिहार में कोई व्यक्ति है जो कि कोटा यूज करना चाह रहा है, वो चालीस हजार या चार हजार कमा रहा है, तो क्या डिफरेंस है दोनों में? क्या ऑफ कोर्स कहीं ना कहीं एक इकोनॉमिकली डिफरेंस होगा, बहुत आ, आ, सामाजिक जो रिसोर्सेज हैं वो नहीं मिल पा रहे हैं। तो इसी चीज का सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रिटेशन मांगा है, एक सॉलिड प्लान मांगा है कि आप कैसे डिफरेंशिएट कर रहे हैं। ओके, तीसरा इसका था कि significance address reduction of caste based discrimination. जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस सेक्शन में EWS में कोई भी कास्ट एलिजिबल नहीं है, ये एक जनरल है, सबके लिए है, किसी कास्ट स्पेसिफिक नहीं है। अगर एक एसटी भी गरीब है जिसके पास आम संसाधन नहीं, इकोनॉमिकली वीकर है, वो आ सकता है, अपर कास्ट भी आ सकते हैं इसमें, ठीक है। सो और UPSC में याद रहिए, याद रखिएगा वर्टिकल Reservation होता है, हॉरिजॉन्टल Reservation नहीं होता है। अगर और I will be glad to also know कि अगर आपको पता है वर्टिकल Reservation हॉरिजॉन्टल Reservation क्या होता है, नहीं पता है तो कमेंट करके भी बता सकते हैं ताकि हम अपने अगले सेशन में, अगले टॉपिक में इसको डिस्कस कर सकते हैं। ओके, इसके साथ चैलेंजेस क्या हैं? देखिए, जब आप मेन आंसर लिखेंगे तो कुछ ऐसे ही होगा आपका फ्रेमवर्क, आपका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा ही होगा। ओके, अगर आप क्वेश्चन आ जाता है Reservation के ऊपर, EWS कोटा के ऊपर, तो सिग्निफिकेंसेस क्या होंगे, चैलेंजेस क्या होंगे, देन वे फॉरवर्ड क्या होगा इसका, राइट। सो चैलेंजेस ये हैं कि सरकार के पास अभी कुछ कुछ कंठस्थ डेटा नहीं है, ठीक है। आ, बस एक आ, आ, अनुमान लगा के इस प्रोसेस को इंट्रोड्यूस कर दिया गया है, लेकिन अभी कुछ डेटा रीजन वाइज नहीं है, स्टेट वाइज नहीं है, सिटी डिस्ट्रिक्ट वाइज ऐसा नहीं है कि हाँ मतलब कितने लोग हैं जो कि EWS कैटेगरी में आते हैं या फिर उनका क्या इनकम है, इनकम स्लैब है, ठीक है। ये जो चीज है, जब मैंने अभी आपको बताया था ओबीसी से रिलेटेड कि इंदिरा साहनी जो केस था उन्नीस सौ बानवे का, जिसमें कि कैप लग गई थी पचास प्रतिशत Reservation की, उसको ब्रीच करता है अगर EWS कोटा लिटरली आता है तो, ठीक है। तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंसेस थे और दीज आर वेरी जेन्युइन, और um, इसकी प्रेजेंस uh, आपके जीएस वन और जीएस टू दोनों में हो सकती है। तो these are the few sensitive areas जहाँ जहाँ पे आपको हमेशा रेडी uh, रहना पड़ेगा with its framework. Okay, now कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है uh, इस Reservation से रिलेटेड, जहाँ पे Most Probable Question मैंने यहाँ मेंशन किया है। और प्रोटेक्टिव डिस्क्रिमिनेशन क्या होता है, एक्सप्लॉइटेटिव डिस्क्रिमिनेशन क्या होता है, what are affirmation action, affirmation action plan, and then what is reverse discrimination. ये कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट कीवर्ड हैं, ठीक है। मैं ये नहीं कहूंगा आपको कि आप शशि थरूर वाली इंग्लिश यूज करें हर जगह, लेकिन आप ये इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स जो होते हैं उनको हम डिफाइन जरूर करना पड़ता है। अगर आपके एग्जाम में हो गया आ गया कि what is difference between protective discrimination exploitative, then you should have to define it, okay, explain it with example, support your argument with some uh, case studies, some uh, evidences. तो इसको आप कमेंट करके बताइए, इनमें से अगर एक का भी आंसर आप अच्छे से कमेंट कर सकते हैं तो आपकी तैयारी बिल्कुल बहुत जोर शोर से है और इस टॉपिक को बहुत अच्छी तरीके से आप समझ चुके हैं, ठीक है। So one, two and three, I will wait for your answer tomorrow morning and then we will discuss here. Okay, moving forward to our next topic which was COP 26. COP 26 से रिलेटेड ऑलरेडी बहुत सारी डिस्कशन um, है, बहुत सारे आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे, मैं उसको रिपीट नहीं करना चाहूंगा, लेकिन इस आर्टिकल में जो ऑथर ने मेंशन किया है कुछ दो तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। ओके, एक तो यहाँ पे ये हाईलाइट कर देता हूं मैं, और दूसरा here, okay, these are the few important things where in, and तीसरा I think यहाँ पे है, ठीक है। तो जो COP26 मीटिंग हुई थी वहां पे आपको याद होगा कि सारी कंट्रीज आई थी, डिस्कशन हुई, uh, सबने प्लेज लिया, लेकिन कुछ कंट्रीज ऐसी थी वो नहीं भी आई थी, जैसे चाइना, रशिया, ये लोग एब्सेंट थे उस मीट में, ठीक है। सो, ये टॉपिक है हमारा जीएस वन से रिलेटेड है, जीएस थ्री से रिलेटेड है, environmental pollution, degradation, international treaties, agreement, government policies and intervention, forest resources. काफी सारा टॉपिक इसमें कवर होता है, तो आइए देखते हैं। सो um, यहाँ पे जो बात ऑथर ने बात की थी कि मीथेन, ठीक है, यहाँ पे ISA NSG, ISA मतलब यहाँ international solar alliance and NSG मतलब Nuclear supplier group. Okay, so the global methane pledge एक ये समझेंगे, और परस्यूइंग ग्रीन एनर्जी एक हम ये समझेंगे। परस्यूइंग ग्रीन एनर्जी में दो चीजें आएंगी जो कि एक ऑल्टरनेटिव है, ठीक है। So let us understand here. यहाँ पे मैंने एक इमेज बना रखी है आपके रेफरेंस के लिए, जब आप फ्री पीडीएफ डाउनलोड करोगे तो इजीली आपको रिलेट कर सकते हो इस टॉपिक को, इस कंटेंट से, इस इमेज से। Okay, so the global methane pledge, जब हमारा नेट जीरो का टारगेट अचीव हो जाएगा, या फिर जब नेट जीरो टारगेट का जो प्लेज है उसके बाद, क्योंकि ये है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, इसी के बारे में नेट जीरो है, ठीक। दूसरी इंपॉर्टेंट जो गैस है जो हमारे एटमॉस्फेयर को और डैमेज कर रही है, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, वो है मीथेन। और दोस्तों मीथेन यूनाइटेड स्टेट और यूरोप जैसी कंट्रीज में बहुत ज्यादा रिलीज होता है। ओके, तो द ग्लोबल मीथेन प्लेज, इस COP26 में द ग्लोबल मीथेन प्लेज लिया गया, जहां बताया गया है कि मीथेन का लेवल 2020 तक सिग्निफिकेंटली डाउन होने का प्लेज लिया गया है और लगभग 104 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था। कमाल की बात यह है कि इंडिया, जबकि तीसरा सबसे बड़ा एमिटर है मीथेन का, इंडिया ने इसको साइन नहीं किया है। India was not signatory. ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बन सकता है जब एक्सप्लेनेशंस आते हैं ना, एक्सप्लेनेशन वाले क्वेश्चंस एमसीक्यू के, ठीक है, उनमें एक इंपॉर्टेंट बन सकता है ये एक लाइन, ठीक है। और ये तब तब की बात कही गई है कि इंडिया वाज नॉट सिग्नेटरी, जबकि इंडिया के पास उस सबसे ज्यादा वर्ल्ड का लार्जेस्ट फॉरेस्ट कवर है, जिसको हम सुंदरबंस कहते हैं, ठीक है। So India was also not a part of pledge to deforestation despite hosting the world's largest continuous mangroves. तो ये इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने यहाँ पे मेंशन किया, ताकि जब आप uh, uh, इसको रिवाइज करेंगे या फिर जब आप इसको देखेंगे, यहाँ तक अगर आप पहुंच जाएंगे तो MCQs वगैरह सॉल्व करने में इजी रहेंगे, because these are few important points, bullet points. Okay, now ये पूरा कंटेंट uh, मैंने आज के न्यूज़पेपर से ही उठाया है और ये uh, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है समझना। इंपॉर्टेंट इसलिए है समझना क्योंकि यहाँ पे हम एक ऑल्टरनेटिव की बात कर रहे हैं, प्रोड्यूसिंग ग्रीन एनर्जी, ठीक है। कार्बन से रिलेटेड बहुत सारे प्लेज हो गए हैं कि हम 50 तक कर देंगे, 2070 तक कर देंगे, लेकिन करेंगे कैसे, ठीक है। तो हम कुछ इस तरीके से करेंगे जहां पे India has been a promoter. जी, अगर हम इंडिया के रेफरेंस में करें तो इंडिया ग्रीन एनर्जी का प्रमोटर शुरू से रहा है, ठीक है, to reduce the carbon emission.
कैसे रहा है शुरू से? पहला, India has been leading with global movement towards solar power. ये जो मैंने ISA लिखा था वो यही है कि, कि जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है उसमें इंडिया ने फ्रांस के साथ भी पार्टिसिपेट किया है और वो पूरे अलायंस में लगभग 120 कंट्रीज हैं। इसके बारे में हम आगे यहाँ पे आ जाते हैं। ये है, so ISA is an intergovernmental treaty based organisation. ये एक ग्लोबल मैंडेट है कि सोलर पावर को, सोलर ग्रोथ को वर्ल्ड लेवल पे कैसे पहुंचाया जाए with less financing, less cost, low cost technology के थ्रू। ठीक है, ये वही एजेंसी है जो one sun one world one grid programme launch की थी। यहाँ पे ये चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं, one sun one grid and one world, जो कि हमारे पूरे सोलर पावर की कैपेसिटी को वर्ल्ड लेवल पे ट्रांसफॉर्म करेगा, जो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड मीट करेगी और जनरेट करेगी। ये कब लॉन्च हुआ था? I think ये सारी इंफॉर्मेशन आपको पता है। एक सौ एक मेंबर्स हैं, हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है और क्या इसके चैलेंजेस हैं उस, उस डिटेल में हम नहीं जाएंगे क्योंकि already this has been in the news for quite a while. इसके एम्स क्या हैं? यहाँ पे मैंने एक इमेज अटैच की है, बिल्डिंग कैपेसिटी, एनर्जी को बढ़ाने में, ठीक है, cooperation technology and reducing financial, जो अभी मैंने बात की है यहाँ पे, ठीक है, सिंपल। नाउ दूसरा पॉइंट था, ये पहला पॉइंट हमने डिस्कस कर लिया कि एक ऑल्टरनेटिव है सोलर एनर्जी को बढ़ाना कार्बन एमिशन कम करने के लिए। दूसरा पॉइंट यहां पे ये है कि न्यूक्लियर जो NSG है हमारी, उससे रिलेटेड हम बात करेंगे, ठीक है। सो एक एक पॉइंट यहाँ पे आता है कि इंडिया जो है वो शुरू से एक क्लीन एनर्जी को सपोर्ट करता है और कहीं ना कहीं अफोर्डेबल प्राइसेस में, ठीक है। हमारी इकोनॉमी इतनी भी अभी स्ट्रांग नहीं है कि बहुत एक्सपेंसिव टेक्नोलॉजी, बहुत एक्सपेंसिव मशीन्स और मेथड्स को इम्प्लीमेंट कर सके, ठीक है। सो इस प्रोसेस में दो चीजें क्या हैं, दो इंपॉर्टेंट स्ट्रगल्स, की स्ट्रगल्स मैंने लिखा है, ये आप टर्म यूज भी कर सकते हैं अपने मेंस AnswerWriting में या फिर आप चैलेंजेस यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो की स्ट्रगल्स ये देखिए, जो स्मॉल पॉपुलेशन वाली कंट्रीज होती है ना, जैसे नॉर्वे, आइसलैंड, या फिर अगर मैं इस आप किसी भी कंट्री लें जिनकी पॉपुलेशन स्मॉल है, वो इजीली कार्बन एमिशन को रोक सकते हैं by shifting to hydro electricity method, ठीक है। उतना कोई नुकसान नहीं होगा और इजीली उनकी कैपिटल कैपिटल इनकम काफी अच्छी है और इजीली वो डिपेंड हो सकते हैं हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर। लेकिन जो बड़ी पॉपुलेशन वाली कंट्रीज हैं जैसे यूएस, चाइना, रशिया, इंडिया, ये लोग, इनको बहुत दिक्कत होगी अगर वो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पे आएंगे तो। इसीलिए यूएस और चाइना न्यूक्लियर पावर का यूज करते हैं कार्बन एमिशन को कट करने के लिए। ये तो रही यूएस चाइना की बात, लेकिन इंडिया के रेफरेंस में इंडिया एक नॉन मेंबर है NSG का। NSG क्या होता है वो हम अभी आगे पढ़ेंगे। न्यू, न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप का ये नॉन मेंबर है, इस वजह से इंडिया ऑल्टरनेटिव नहीं यूज कर पाएगा, एज ए न्यूक्लियर पावर को ऑल्टरनेटिव नहीं यूज कर पाएगा कार्बन को, कार्बन एमिशन को कम करने के लिए। इसलिए इंडिया जो है वो रिन्यूएबल तरीके से अप्रोच कर रहा है, अफोर्डेबल तरीके से अप्रोच कर रहा है। कैसे अप्रोच कर रहा है यहाँ पे मैंने मेंशन किया है। सब्स्टिट्यूट क्या है, इंडिया हाइड्रोजन फ्यूल का यूसेज ज्यादा कर रहा है इंस्टेड ऑफ फॉसिल फ्यूल्स, ठीक है, ये याद रखिएगा। और रिन्यूएबल एनर्जी जैसे सोलर पावर हमने अभी बात की है ऊपर ISS से related, renewable energy solar power का ज्यादा यूज कर रहा है instead of using carbon emission, ठीक है। सो ये चीज हमें याद रखनी है कि India is still not part of NSG. Instead of that India is actually finding a substitute for greener emissions, ठीक है। NSG के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। मैंने कुछ इमेजेस यहाँ पे लगाई हैं, ऑलरेडी ये बहुत पुराना टॉपिक है, लेकिन um, जब आप इस pdf को डाउनलोड करेंगे तो और कुछ um, इस इमेजेस को आप रिलेट कर सकते हैं। ओके, ये बेसिकली न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप बनाया इसलिए गया था कि जितने भी न्यूक्लियर से रिलेटेड या वेपन्स होंगे या उसकी यूनिट्स होंगी जो मशीन्स उसमें इस्तेमाल होती हैं, उनका कुछ इलीगल यूज ना हो पूरे देश भर में, दुनिया भर में, इसलिए एक नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी बनाई गई थी। ये है मेरे ख्याल से, ये है NTP, ठीक है, जहां पे लगभग 48 नेशन ग्रुप्स, 48 ऐसी कंट्रीज हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है, और इस ट्रीटी पे वो आ, बहुत सेंसिटिव ट्रीटी है, इस ट्रीटी पे वो बहुत कमिटेड रहते हैं। लेकिन इंडिया इसका मेंबर नहीं है। 2005 में, 2008 में सॉरी, इंडिया को एक वेवर मिला था कि न्यूक्लियर प्रोडक्ट से रिलेटेड ट्रेड कर सके, कॉमर्स कर सके, लेकिन अभी भी उस डिस्पाइट ये उनको लाइसेंस मिल गया था, अभी भी वो NPT में एडेड है नहीं। ओके, सो ये आप इसको डाउनलोड करिए और इसको इजीली पढ़ सकते हैं। ये न्यूज़पेपर की कटिंग्स ही हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल्स में हम इसमें नहीं जाएंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे बताया है कि India is seeking membership club, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। China claims that India has not signed NTP and must be treated as per, तो चाइना जो है वो अब पाकिस्तान को बैक कर रहा है, अगर इंडिया को मिलेगा तो पाकिस्तान को भी मिलना चाहिए, ठीक है। और यूएस जो है वो इंडिया को बैक कर रहा है, तो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स से रिलेटेड एक डिबेट चल रही है, एक वॉर चल रही है, ठीक है। सो This is how India एक ग्रीनर एनर्जी की तरफ बढ़ रहा है डिस्पाइट जब उसके पास न्यूक्लियर पावर नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट इससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि which of the following statement are correctly matched. ये वन टू थ्री आप इसको मैच करके बताइए, कल हम डिस्कस करेंगे इसका आंसर। और ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है, एनसीईआरटी लेवल का क्वेश्चन है और based on the UPSC trend हम कुछ ऐसे क्वेश्चंस हर आर्टिकल्स में से निकाल के ले आते हैं जो कि बहुत बेसिक लेकिन इंपॉर्टेंट है। ओके, सो प्लीज कमेंट करके बताइए इसका आंसर क्या होगा और मे बी इसके साथ अगर आप एक्सप्लेनेशन अपना जोड़ सकें that would be great. Now जो हमारा लास्ट Editorial है with reference to social justice, जो ITKDMK मेंशन किया है मैंने, ये एक बहुत ही प्रोग्रेसिव स्टेप है तमिलनाडु गवर्नमेंट का एजुकेशन से रिलेटेड, जहां पे रिमोट एरियाज तक में बच्चों को शिक्षा मिल सके। बेसिकली जब हमारा कोविड नाइन्टीन सिचुएशन था और हर घर, हर शहर, हर स्टेट में लॉकडाउन था, तो बहुत से सबसे ज्यादा जो इम्पैक्ट आया है वो बच्चों के ऊपर आया है और उनकी शिक्षा के ऊपर आया है, क्योंकि लगभग एक से डेढ़ साल हो चुके हैं बच्चों को अच्छी एजुकेशन मिलते हुए और वो कहीं ना कहीं भटक गए हैं। ठीक है, तो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने एक बहुत ही अच्छी स्कीम जो कि एजुकेशनल programme है वो लॉन्च किया है, जिसका नाम है इल्लम थेड़ी कालवी। ये um, अगर आप हमसे पूछेंगे कि ये आप स्टेट का इंफॉर्मेशन आप यूपीएससी में क्यों पढ़ा रहे हैं, देखिए um, ये सारी इंफॉर्मेशन हम रेफरेंस के तौर पे बहुत अच्छे यूज कर सकते हैं अपने Mains AnswerWriting में। अगर न्यू एजुकेशन पॉलिसी के ऊपर अगर आप क्वेश्चन आया, ठीक है, या एजुकेशन के ऊपर कहीं से भी, even if you are a student of sociology और एंथ्रोपोलॉजी और जीएस पेपर वन या थ्री में भी या सॉरी टू में भी अगर ये क्वेश्चन आता है तो आप इसको इजीली रेफरेंस के तौर पे यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये कंसेप्ट बहुत अच्छा है जो इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है। ठीक है, ये programme इंट्रोड्यूस किया ही था कि जो पैंडेमिक की वजह से जो गैप थे, जो बच्चों के बीच में जो पढ़ाई और बच्चों के बीच में जो गैप आए थे, उनसे उनको मर्ज करने के लिए, उनको मिलाने के लिए ये इंट्रोड्यूस किया गया। हालांकि इसमें मिक्स्ड रिएक्शन भी हैं। वो हर देखिए जब तक विधानसभा संसद है तो कोई ना कोई आप पॉलिसी ले आएंगे, कोई ना कोई स्कीम ले आएंगे तो उस पर अपोजिशन भड़केगी, ठीक, nothing can be ideal. So इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है इस programme का, और ये programme जो है वो लगभग दो सौ करोड़ की बैकिंग है इस पे, ये बहुत ही बड़ा स्टेप है। दो सौ करोड़ सिर्फ एक स्टेट एक अपने उस सेक्शन को डिवोट कर रहा है जो कि इकोनॉमिकली वीकर हैं, जो कि पुअर स्टूडेंट्स हैं, जो पुअर गरीब बच्चे हैं, उनके ऊपर खर्च कर रहा है। तो बहुत ही अच्छा प्रोग्रेसिव स्टेप है एजुकेशन बजट में इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है। ठीक है, तो इनका ऑब्जेक्टिव क्या है? इनका मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि फ्री टेक्स्ट बुक दिलवाएं, free uniform, free bicycle, nutrition, mid day meals वगैरह, ये सारी चीजें इंक्लूड हों उसमें। ठीक है, देखिए तमिलनाडु हमेशा से लिटरेसी के मामले में बहुत ऊपर रहा है। केरला में भी इवन प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन में भी तमिलनाडु बहुत ऊपर रहा है, one of the toppest in India's ranking. ठीक है, uh, यहाँ पे भी मेंशन किया हुआ है कि learning outcome and quality in the performance grading index जो है, जो यूनियन एजुकेशन मिनिस्ट्री निकालती है रिपोर्ट, उसमें सदर्न स्टेट्स जो हमारे कर्नाटका और तमिलनाडु, केरला, आंध्रा, ये स्टेट्स हैं, वो बहुत अच्छे परफॉर्म करते हैं बिकॉज उनकी स्कीम्स ऐसी होती हैं और इम्प्लीमेंटेशन भी होती है। ठीक है, और ये जैसा कि मैंने बताया लगभग आम, आम, इसका जो मॉडल है वो एक हमारे Paulo Freire vision, Paulo Freire vision के ऊपर है। पॉलो फ्रेयर विजन ये मैं आपको दिखा देता हूं। ये हैं साहब, इनके स्टडी के ऊपर मेंशन किया हुआ है ये पूरा का पूरा मॉडल। इस मॉडल में बेसिकली कहा गया है कि teacher as a cultural worker, okay, तो जो टीचर, क्योंकि ये जो स्टडी मेथड है ये क्लासरूम स्टडी मेथड नहीं है, ये बाहर हो रहा है, ये स्कूल में नहीं हो रहा है, ठीक है, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं प्रॉपर दिया गया है इसका, लेकिन हाँ ये कहीं ना कहीं बाहर हो रहा है। और टीचर्स को एक सोशल वर्कर के फॉर्म में यहाँ पे मेंशन किया गया है कि अगर जो टीचर है वो, टीचर की भूमिका किसी भी एजुकेशन सिस्टम में बहुत बड़ी होती है, ठीक है, सिर्फ एजुकेशन आपको प्रोग्रेसिव बनाता है ये जरूरी नहीं है, लेकिन हाँ जो एजुकेशन एक किसी के माध्यम से अगर होके आए, अगर आप समझ गए उसको, तो वो एक बहुत प्रोग्रेसिव चीज है। ठीक है, तो जो पाउलो साहब हैं इनके थियरी पे, इनके आ, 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 जो इनकी रिसर्च थी, बेस्ड ऑन दैट ये मॉडल एप्लीकेबल करता है। एक कम्युनिटी डेवलपमेंट एक्टिविटी होती है जहां पे अलग, फॉर एग्जांपल कि क्लास ट्वेल्थ का बच्चा वो पास हो गया और फिर वही बच्चा जो है वो क्लास फाइव के या क्लास सिक्स के बच्चों को पढ़ा रहा है, तो कहीं ना कहीं वो जो एक्सपीरियंस लेके आया है, वो जो क्लास ट्वेल्थ का बच्चा है वो एक्सपीरियंस इम्बाइब करेगा, वो एक्सपीरियंस शेयर करेगा और अपने क्लास फिफ्थ या क्लास सिक्स्थ वाले बच्चों के साथ, और जैसे जैसे वो पढ़ा है वैसे ही वैसे वो उनको पढ़ाएगा। तो एक वो उनकी लैंग्वेज समझ में आती है। अगर आप कहीं से बाहर से टीचर बुला रहे हैं इसको पढ़ाने के लिए और उनका और जो बच्चे हैं उनका तालमेल नहीं बैठ रहा है, तो फिर वो समझ में नहीं आएगा उनको, फिर ये पूरा प्रोग्राम ही फिर किसी काम का नहीं रहेगा। सो, ये वही बच्चे पढ़ाएंगे जो कि उस स्टेट से, उस सोसाइटी से, उस जगह से पढ़ के आगे निकले हैं या फिर आगे बढ़ चुके हैं, ताकि उनको जिस माहौल में वो रह चुके हैं, जो चीज़ें बर्दाश्त कर चुके हैं, फेस कर चुके हैं, वो सारी चीज़ें इंप्लीमेंट करेंगे छोटे बच्चों पे, क्लास फाइव के, क्लास सिक्स के, तो अपनी भाषा में वो सारी चीज़ें एक्सप्लेन करेंगे। तो ये एक बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट था। I think her state को ऐसा इंप्लीमेंट करना चाहिए। जैसे हमारा केरला है, केरला का हेल्थ केयर सिस्टम बहुत अच्छा है और हमें सीखना चाहिए उससे। वैसे वैसे हर राज्यों में कुछ न कुछ चीज़ें बहुत ही अच्छी है जहाँ पे जो एक दूसरे से सीखे। ज़रूरी नहीं कि आप अपनी गलतियों से ही सीखें, आप दूसरों की गलतियों से ही या दूसरों के सक्सेस से भी सीख सकते हैं आप। तो दोस्तों I think आज का Editorial यहाँ ख़त्म होता है और ये है हमारे CDyoutube rituals programme, जैसा कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे OpEd Analysis कवर किया है। तो आप बने रहिए हमारे साथ और आपकी प्रिपरेशन को और कॉम्पैक्ट और स्ट्रक्चर बनाने के लिए हम daily programme इंट्रोड्यूस करते हैं। हम शुरू करते हैं uh, एक बर्निंग इशू या एक इंपॉर्टेंट अफेयर्स या ब्रेकिंग न्यूज से, उसके बाद current affairs analysis, editorial and op-ed analysis जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, फिर current affairs and then explainer जो कि किसी भी स्टैटिक या करंट पोर्शन पे होगा, and then last but not the least यहाँ पे हम शुरू करेंगे एमसीक्यू जो कि हर रात में नौ से दस के बीच में जाता है, जहाँ पे आप लोगों ने काफी इंटरेस्ट दिखाया है। और वीक में एक बार जरूर वेबिनार होता है। I think last week last Sunday को एक वेबिनार पब्लिश हुआ था और आप लोगों ने I think जरूर देखा होगा उसको, नहीं देखा हो तो प्लीज जाके देखिए। उसमें आई I F S Vaibhav Rawat ji ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि uh, जो भी आपके क्वेश्चंस हैं कैसे कवर कर सकते हैं आप यूपीएससी सिलेबस को। ओके, सो मिलते हैं दोस्तों अगले सेशन में। तब तक के लिए जय हिंद। लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon on the YouTube app and never miss another update from Civilsdaily.